गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स, स्टैंडर्ड सेक्स, सब्जेक्ट इंग्रेश, 4.5, हेडिंग इस इफ आइकन स्टॉप वन हाट फॉम ब्रीकिंग, इमिली डिंग्सन, अब इस ये पोयम में पोईट क्या कहना चाहता है, कि काश यदी में किसी का दिल न दुखाता, कि काश में उस चीज को रोक पाता, ठीक है, कोई भी हो, कोई भी परसन हो, अगर कोई परसन हमारे इस दुनिया में निराश नहों, उदास नहों, तो हमारा जो जितने भी लोग हैं इस दुनिया में, वो कितने खुशे से अपने जीवन को व्यक्त करते रहेंगे, बिताते रह तो इस पोएम के थूप लोगों को यह बताना चाहता है कि हमें कितने भी कठिनाईयां आने दो लेकिन निराश नहीं होना चाहिए बलकि उनका डटकर सामना करना चाहिए लाइक यौर एक्जाम्स अब एक्जाम्स आ रहे हैं अब एक्जाम्स आनलाइन शुरू हो गए हैं ब लेकिन उसी में सैटिसफाइड होना चाहिए लेकिन अपने अंदर होना चाहिए ठीक है पोएट ये बोल रहा है कि अगर मैं किसी को रोक पाऊं किसी को निराश न होने के लिए तो मैं बहुत महनद करूँगा कि लोग निराश न हों मुझे ऐसे फालतु में ही बैठने के लिए मन नहीं करता है वेन मिंस व्यर्थ ऐसे फालतु के काम में ऐसा टाइम पास करना पसंद नहीं है कुछ न कुछ करने कि उसकी चाह है किसी के लाइफ को जो दुखी है दुखी लोग है उनके दुख को दूर करने के लिए काश में उनकी हेल्प कर पाता और कूल वन पेन कूल वन पेन रिड्यूस दपेन गिव रिलीव और चुटकारा देना कि हाँ मैंने तुमारी यह प्रॉब्लम सॉल्फ कर दी है और लोगों की हेल्प करते हुए जैसे मैं कर रहा हूँ अगर ऐसी सारी दुनिया एक दुसरे की मदद करें एक दुसरे के दुख में शामिल हो और उस दुख में शामिल होकर दुख को कम करके सुप के तरफ लेकर जाएं और इस जैसे कोई भी बर्ड्स को भी बहुत सारी तकलिफ होते हैं तो ऐसे लोगों को रिलीफ करके अराम से लोगों को खुश करें तो लोगों को खुश करना यही पोईट कहना चाहता है इस पोयम में किसी का दिल तुटने से किसी को मैं बचा पाऊं ठीक है